पिछले कुछ सालों में भारत में शुगर के मरीजों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिससे परिवार के खर्चे भी काफ़ी बढ़ जाते हैं, जिसमें कि मेडिसिन, टेस्ट एंड कॉम्प्लिकेशन शामिल हैं। एक सर्वे के अनुसार भारत में प्रतिवर्ष एक शुगर या मधुमेह के मरीज पर पचास हज़ार से लेकर डेढ़ लाख रुपए खर्च हो जाते हैं और जैसे जैसे मरीज की बीमारी बढ़ती जाती है उसकी कॉम्प्लिकेशन भी बढ़ती जाती है और उसके इलाज का खर्चा भी बढ़ता जाता है। इसलिए शुगर के मरीज का insurance कराकर इन सभी खर्चों को बहुत कम किया जा सकता है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं डायबिटिक Health insurance के बारे में। हम जानेंगे ये क्या होता है, कैसे किया जाता है और उसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो पहले हम बात करते हैं insurance कवरेज, यानी कि insurance में क्या-क्या शामिल है या फिर आपको क्या-क्या इसमें फ़ायदे मिल जाते हैं। ओपीडी चार्जेस, यानी कि जो भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर जो आप परामर्श कराते हैं उन सभी के खर्चे आपको मिल जाते हैं। डायग्नोस्टिक टेस्ट, जो भी आप टेस्ट कराते हैं उन सभी के खर्चे आपको मिल जाते हैं। मेडिसिन्स के खर्चे आपको मिल जाते हैं। अस्पताल में भर्ती होने से पहले और भर्ती होने के बाद के आपको सारे एक्सपेंसेस मिल जाते हैं। एम्बुलेंस सेवाएँ मिल जाती हैं। डायलिसिस कवरेज, कई बार शुगर के मरीज को डायलिसिस कराना पड़ सकता है तो उसमें जो खर्चा आता है वो भी insurance में Cover हो जाता है। और साथ ही साथ अदर कॉम्प्लिकेशन, यदि शुगर के कारण कोई और बीमारी हो जाती है तो उसके खर्चे भी insurance कंपनी दे देती है। अब बात करते हैं कौन-कौन करा सकता है या फिर इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। तो any person with type one और टाइप टू Diabetes, यानी कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसे टाइप वन या फिर टाइप टू Diabetes होता है वो डायबिटिक insurance करा सकता है। और एज की बात करें या उम्र की बात करें तो अठारह साल से लेकर पैंसठ साल के बीच के सभी व्यक्ति डायबिटिक insurance करा सकते हैं। अब बात करते हैं प्रीमियम रेट, यानी कि insurance कितने का होता है। और देखिए जो Diabetes का insurance होता है ये पाँच हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक का हो सकता है और ये कुछ बातों पर निर्भर करता है। नंबर वन, बीमाकृत व्यक्ति की आयु, यानी कि जो व्यक्ति बीमा कराने वाला है उसकी उम्र कितनी है। नंबर टू, पहले से मौजूद बीमारियां, मरीज को पहले से क्या-क्या बीमारियां हैं उस पर भी ये निर्भर करता है। और बीमारी की गंभीरता, बीमारी कितनी गंभीर है, यानी कि टाइप वन है, टाइप टू है या फिर मरीज कहीं इंसुलिन पर डिपेंडेंट तो नहीं है, तो इन सभी बातों पर जो प्रीमियम का रेट है वो डिपेंड करता है। अब जान लेते हैं डायबिटिक insurance not covers, यानी कि insurance किन्हें Cover नहीं करता। तो मधुमेह को छोड़कर पहले से मौजूद बीमारियां, यदि मरीज को मधुमेह से पहले से कोई बीमारी होती है जैसे कि गठिया, कैंसर आदि, तो उन सभी को ये insurance Cover नहीं करता। खुद की लगी चोटें, यदि आपको खुद से कोई चोट लग जाती है तो वो भी इस insurance में Cover नहीं होती है। और साथ ही साथ गर्भावस्था उपचार आदि, यदि कोई महिला प्रेग्नेंट होती है या फिर प्रेगनेंसी के दौरान जो उसके इलाज होते हैं तो उनको भी ये insurance Cover नहीं करता है। अब जान लेते हैं कि insurance लेते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले इसमें आता है वेटिंग पीरियड। तो वेटिंग पीरियड क्या होता है? insurance कराने से लागू होने के बीच का जो समय होता है।
मान लीजिए यदि आप कोई आज insurance लेते हैं और वो कब से लागू होता है तो उसे हम वेटिंग पीरियड कहते हैं। तो बहुत सारी कंपनी का जो वेटिंग पीरियड होता है वो दो साल से लेकर चार साल तक होता है और बहुत सारी कंपनियों का जो वेटिंग पीरियड होता है वो जीरो होता है, यानी कि यदि आप आज insurance लेते हैं तो आपका जो insurance है वो आज से ही लागू हो जाता है। इसके अलावा insurance लिमिट्स और कवरेज, यानी कि insurance के लिमिट्स क्या है और insurance किन किन चीज़ों को Cover कर रहा है, तो इन सभी बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पे हम आपको कुछ फेमस कंपनीज़ के एग्जाम्पल भी बता देते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति है जिसकी एज 45 साल है और उसने 10 साल का Health insurance लिया है, तो उसे कौन सी कंपनी कितने का प्रीमियम देती है और उसमें वेटिंग पीरियड कितना होता है। तो पहली कंपनी है यहाँ पर Niva bupa, तो इनका एक प्लान होता है रीएश्योर 2.0। तो ये क्या होता है, इसमें जो वेटिंग पीरियड होता है वो जीरो डे होता है, यानी कि आपको कोई भी वेटिंग पीरियड नहीं दिया जाता, आपका जो insurance है वो पहले दिन से ही लागू हो जाता है। बात करें इसके प्रीमियम की या फिर जो इसका प्लान है वो कितने का है, तो इसका प्लान होता है पंद्रह हज़ार तीन सौ छिहत्तर रुपये प्रति वर्ष। नंबर टू है यहाँ पर Aditya बिरला, इनका प्लान है आदित्य हेल्थ प्लेटिनम और इसमें जो वेटिंग पीरियड होता है वो तीस दिन का होता है और इनकी जो प्रीमियम है वो सत्ताईस हज़ार छः सौ तीस रुपये की होती है। इसके बाद यहाँ पर है Care Health insurance और इसमें जो प्लान है वो है केयर सुप्रीम पॉलिसी। इसमें जो वेटिंग पीरियड होता है वो तीस दिन का होता है और इनका जो प्लान है वो पंद्रह हज़ार एक सौ बाईस रुपये का है। इसके बाद है manipal Cigna health insurance, इनका जो प्लान है उसका नाम है प्राइम एक्टिव। इसमें वेटिंग पीरियड होता है नब्बे दिन का, यानी कि आपको नब्बे दिन तक वेट करना होता है और इसमें जो इनकी पॉलिसी का जो प्राइस है वो है तेरह हज़ार छः सौ बाईस रुपये। तो यहाँ पे हमने कुछ एग्जाम्पल बताए हैं जो कि डायबिटिक Health insurance प्रोवाइड कराते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी कंपनी है जो कि Diabetes Health insurance कराती हैं, तो आप इनमें से कोई भी ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप इनमें से किसी भी कंपनी का पर्टिकुलर वीडियो चाहते हैं या उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम उस पर सेपरेट वीडियो अपलोड कर देंगे। Thank you very much.